दोस्तों, बहुत बार जो टॉप लोड वॉशिंग मशीन है उसमें एक प्रॉब्लम आती है। अभी देखिए, वॉशिंग मशीन मैंने बंद रखी हुई है, लेकिन नल को जैसे ऑन करते हैं वॉशिंग मशीन में पानी आना स्टार्ट हो जाता है। अब आप वॉशिंग मशीन चाहे बंद रखो या फिर चालू रखो, ये पानी आना चालू ही रहेगा। लेकिन जैसे हम नल बंद करेंगे उसके बाद पानी जो अंदर आना है वो बंद हो जाता है। तो इसका मतलब है इसके अंदर जो इनलेट वॉल है वो डायरेक्ट हो गया है, मतलब उसको सप्लाई जाए पीसीबी में से या फिर ना जाए, उसमें पानी आता ही रहेगा। तो इस कंडीशन में हमें इनलेट वॉल चेंज करना पड़ता है। इनलेट वॉल चेंज करने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। बस आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि जब भी आप इनलेट वॉल चेंज करो तब एक बार पीसीबी ऑन करके इनलेट वॉल का जो वोल्टेज आ रहा है उसको चेक कर लेना। बहुत बार इनलेट वॉल जब ख़राब होता है तो उसके साथ पीसीबी भी डैमेज कर देता है, तो फिटिंग करने से पहले उसको चेक कर लेना। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।